हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो चलिए आपकी पढ़ाई को आगे बढ़ाते हैं और पढ़ते हैं एक अध्याय जिसका नाम है नए वर्ष पर। तो बच्चों, अपने इस अध्याय को शुरू करने से पहले हम उसका संक्षिप्त परिचय ले लेते हैं। बच्चों, हर साल जैसे ही दिसंबर का अंतिम सप्ताह आता है तो बाजार में नए साल की मुबारकबाद के ग्रीटिंग कार्डों, उपहारों आदि की दुकानें सज जाती हैं, जो पैसे वालों को आकर्षित करती हैं। गरीब आदमी जो अपनी दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाता, उसके मन में भयंकर ठंड में आने वाला नया साल उत्साह पैदा नहीं कर पाता। लेखक की दृष्टि में यह भारतीय नहीं है, वरन अंग्रेजों की मानसिक गुलामी का प्रतीक है। आइए कैसे क्या होता है इस पाठ के जरिए जानें। नए साल पर सुबह ही सुबह कपड़े धोने वाली आई, यह जानने के लिए कि वह नए साल के बारे में क्या सोचती है। मैंने उसके आते ही कहा, नया साल मुबारक हो। आपको भी साहब, उसने अचचाकर कहा। अचकाकर यानी कि थोड़ा रुक रुक कर, संकोच के साथ। क्या किया कल? कुछ नहीं साहब। वह हैरत से देखने लगी, यानी वो हैरान हो गई कि साहब मुझसे ऐसी बातें क्यों पूछ रहे हैं। नया साल नहीं मनाया? नहीं साहब, हमको पता ही नहीं था, अभी आपने बताया तो मालूम हुआ। तेरे मोहल्ले में किसी ने नहीं मनाया? नहीं साहब, हमारे यहाँ सब बराबर हैं। तुझे नहीं पता नया साल आ गया है, सारी दुनिया मना रही है। नहीं साहब, कल मार्केट में कई दुकानें सजी थी, यह ज़रूर देखा था, पर साहब नया साल आया है यह नहीं मालूम था। तो बच्चों सोचकर बताइए, काम वाले को क्या मालूम नहीं था? बच्चों, काम वाले को यह बात मालूम नहीं थी कि नया साल आ गया है। कनाट प्लेस में रात भर धूमधाम थी, इतनी रौनक थी, कुछ नहीं मालूम तुझे? नहीं साहब, हम कनाट प्लेस जाते ही कहाँ हैं। तेरे मोहल्ले के एक भी आदमी ने कोई जश्न नहीं मनाया? जश्न का अर्थ होता है बच्चों उत्सव। नहीं साहब, रात में सोए कब? वैसे ही जैसे रोज सोते हैं। कहा ना साहब, आपने जब बताया तब मालूम हुआ कि नया साल है। वह शायद मेरे इतने सवालों से कुछ खींच रही थी, खींच रही थी यानी कि उसको अंदर ही अंदर गुस्सा आ रहा था। और मुझे हैरत हो रही थी कि राजधानी के बीचों बीच रहने वाली वह गरीब औरत और उसके आसपास के लोगों को मालूम ही नहीं कि नया साल क्या है, कब आया कब गया। उन्हें इस नए वर्ष से कुछ लेना देना नहीं। यह नया वर्ष तो खाली मध्यम वर्ग के लिए है, जिसके पास जितना पैसा है उसके लिए उतना ही नया वर्ष है। जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है उसका नया वर्ष बड़े-बड़े पांच सितारा होटलों में आता है।
उससे कुछ कम पैसा है जिसके पास उसका नया वर्ष कुछ सस्ते होटलों और रेस्टोरेंटों में बीतता है। कम पैसा है और जवानी की मस्ती है तो शराब की बोतलों के साथ सड़कों पर और हर तरह के ढीले मध्य वर्ग का रेडियो और टेलीविज़न पर। टेलीविज़न में तो बड़ा धूम धड़ाका था कल रात, वह भी नहीं देखा किसी के घर में। नहीं साहब, पता भी नहीं था। सर्दी में कहाँ जाते? इस साल तो बड़ी मुसीबत है, पिछले साल सब कपड़े बर्तन चोरी हो गए तो अभी तक कुछ कपड़े भी नहीं बनवा पाए। बच्चों को शाम से ही घर में लेकर रहना पड़ता है, कहीं बाहर ठंड ना खा जाए, गर्म कपड़े हैं नहीं उनके पास। तो बच्चों सोचकर बताइए, बच्चों को शाम से ही घर में लेकर क्यों रहना पड़ता है? बच्चों बच्चों को शाम से ही घर में लेकर इसलिए रहना पड़ता है क्योंकि उनके पास गर्म कपड़े नहीं हैं और शाम के वक्त अगर वो बाहर रहेंगे तो उन्हें ठंड लग सकती है। तो इसके बाद वार्तालाप आगे बढ़ी। नया वर्ष मनाने के लिए आधी रात सड़कों पर घूमने के लिए भी गर्म कपड़े चाहिए, ये काम वाली ने बताया। गरीब के पास उतनी सहूलियत नहीं, दूसरों को नया वर्ष मनाते हुए टेलीविज़न पर ही देख लें, इतना सहज साधन भी नहीं। वह बेचारा कैसे समझे कि नए वर्ष के स्वागत के लिए चुटकुले, फिल्मी अभिनेताओं के गाने, नेताओं, मंत्रियों और बड़े लोगों का बहुरूपियापन, अंग्रेजी गाने, नाच, यह सब ज़रूरी है। टेलीविज़न के सामने बैठकर जिस वर्ग को यह समझने में आसानी होती है, उतनी आसानी उसे कहाँ। कम से कम अंग्रेजी, अफ्रीकी नाच गानों का, उसके झाएं भाएं संगीत का मज़ा लूटने का भी हिसाब वह नहीं बना पाता। फोकट का मज़ा भी उसके नसीब में नहीं है। फोकट यानी कि फ्री का। अर्थात जो गरीब लोग हैं उनके लिए नया साल और पुराना साल सब एक जैसे हैं। कभी-कभी ख्याल आता है कि नए वर्ष का क्या मतलब है। यदि हमारा रिश्ता केवल कुछ बड़े शहरों, कुछ पढ़े लिखे लोगों के लिए है तो फिर यह हमारा नया वर्ष कैसे हुआ? नए वर्ष की उस सुबह जब कपड़े धोने वाली बिना यह कहे कि साहब आप अपने वर्ष की बख्शीश दो और मुंह मीठा कराओ, चली गई तो लगा कि उदासीनता है उसके मन में हमारे इस नए वर्ष के लिए। गली में सन्नाटा था। होली दिवाली में इतना सन्नाटा नहीं रहता। सुबह से ही गली में चहल पहल सरगर्मी शुरू हो जाती है। मध्यवर्गीय लोगों का काम करने वाले तमाम गरीब लोग दरवाजों पर दस्तक देने लगते हैं। मुबारक हो साहब, हम उत्साह में होते हैं तो उनमें भी उमंग होती है। यह नया वर्ष कैसा जिसे कि हम किसी ओढ़े हुए उत्साह से मनाते हैं और बाकी समाज कुछ जानता ही नहीं, उसको इस झमेले से कुछ मतलब ही नहीं है। अर्थात एक समाज नए साल को बड़े उत्साह से मनाता है तो कुछ इस तरह के लोग भी हैं जिन्हें इस नए साल से कोई लेना देना ही नहीं है। ऐसा क्यों?
जाहिर है यह हमारा नया वर्ष नहीं है, हमारा नया वर्ष तो होली होती है। यह दूसरों का नया वर्ष है, यानी अंग्रेज़ों का। गुलामी के दिनों में हमने उनसे यह मनाना सीखा है। डेढ़ सौ साल से शायद ज़्यादा नहीं हुआ होगा। उसके पहले हज़ारों हज़ार साल की अपनी संस्कृति में हम इस नए वर्ष को नहीं जानते थे। माना कि नए वर्ष को बहुत साल हो गए, पर हम तो उसे डेढ़ सौ साल से ही पहचानते हैं। जब से अंग्रेज बहादुर की हुकूमत शुरू हुई, उसकी खुशी को अपनी खुशी मानने की हमारी आदत पड़ी। वह आदत आज भी पड़ी है। यही औपनिवेशिक दिमाग आज भी बना हुआ है हमारा। यह नया वर्ष हमें गुलामी की विरासत में मिला है। तो बच्चों सोचकर बताइए, कौन सी आदत आज भी पड़ी हुई है? बच्चों, हमें यह आदत आज भी पड़ी हुई है कि जो गुलामी में हमने अंग्रेजों से सीखा है उसे आज तक हम मनाते आ रहे हैं। हमारे देश के तमाम लोगों से इसका कोई खास सरोकार नहीं। यह ज़रूर है और यह विडंबना और बहुत बड़ा मजाक ही है कि दफ्तर में काम करने वाला एक गरीब चपरासी भी एक शाम सब्जी से कुछ रुपए बचाकर नए साल का एक ग्रीटिंग कार्ड खरीद लाता है और बड़े साहब की मेज़ पर अपनी मुबारकबाद लिखकर रख आता है, जिससे वह बता सके कि वह भी उनके नए वर्ष में शरीक है, शरीक यानी कि शामिल है। उसका ख्याल रखा जाए, बाकी तो उसके लिए भी सब बराबर है। रहे नए वर्ष पर शुभकामनाएं की, तो उसमें अशुभ की आहट तो हमेशा बनी रहती है, तब शुभ की बात उठती है ना। सो पाठकगण, जिस तरह पिछले साल की महंगाई, रेल, बस, सड़क के तमाम यात्रा कर बिना लुटे पिटे सही सलामत हैं, सारे जोखिम उठाकर भी बचे हुए हैं, उसी तरह नए वर्ष में भी बचे रहें, यही शुभ हम मानते हैं। अर्थात सब शुभ जीवन जिए, इसी को हम नया साल मानते हैं। तो बच्चों, ये लेख लिखा गया है सुरेश्वर दयाल सक्सेना द्वारा। आइए एक बार उनके विषय में जान लेते हैं। बच्चों, सुरेश्वर दयाल सक्सेना का जन्म 15 सितंबर 1927 को उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में हुआ था। वह प्रसिद्ध कवि थे। कविता के अतिरिक्त उन्होंने कहानी, नाटक और बाल साहित्य भी लिखा। उन्हें अपने कविता संग्रह खूंटियों पर टंगे लोग के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। उनकी अन्य प्रमुख कृतियां हैं कांठ की घंटियां, बांस का पुल, गर्म हवाएं, एक सूनी नाव, कुआनो नदी आदि। 24 सितंबर उन्नीस सौ तिरासी को उनका निधन हो गया। तो बच्चों, सुरेश्वर दयाल सक्सेना ने अपने निबंध के जरिए हमें यह समझाने का प्रयास किया है कि हमारा समाज दो तरह के हिस्सों में बटा हुआ है। एक समाज जो उत्साहपूर्वक सारे पर्व मनाता है, लेकिन एक समाज ऐसा भी है जो इन सब चीज़ों से अनजान है। वो केवल अपनी दिनचर्या में लगा रहता है और अपनी रोजी रोटी को कमाने में ही जीवन बिता देता है।
तो ये लेख हमें यह समझाने का प्रयास करता है कि हमें उन लोगों पर भी ध्यान देना चाहिए जो इन पर्वों को मनाने का साहस नहीं कर पाते, अर्थात उनके पास इतनी धन नहीं है कि वो इसमें कुछ खर्च कर सके। तो उम्मीद है आप इस लेख से ज़रूर कुछ सबक लेंगे, शिक्षा लेंगे और आप भी उन लोगों की तरफ ज़रूर जाएंगे जो धनवान नहीं है, निर्धन है, उनकी तरफ जाइए और उनकी सहायता कीजिए। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये अध्याय पसंद आया होगा। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।